नमस्कार स्वाकत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्टिप सिंदी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक गलास गर्म दूद के साथ दो खजूर के ये फायदे करोडों खर्च के बाद भी नहीं मिलेंगे आईए जानते हैं इसके बारे में आज मैं आपको खजूर के फायदे बताने वाली हूँ अगर आप रोजाना दो से चार खजूर हमारे अनुसार खाएंगे तो आपको बहुत सारे फायदे मिलेंगे और ऐसे फायदे मिलेंगे जो आपने कभी सूचा भी नहीं होगा खजूर वैसे स्वाद में बहुत ही मीठा होता है लेकिन बाहर का जो रंग होता है वो बहुत सारे लोग उसे देख कर ही खाने से मना कर देते हैं और कुछ लोग होते हैं कि खजूर खाने से अपने आपको रोख ही नहीं पाते, तो दोनों तरह के लोग होते हैं, लेकिन शायद आप नहीं जानते होंगे कि खजूर में भारी मात्रा में विटेमिन्स, मिनरल्स और खनीश्पदार्थ पाये जाते हैं. छोटे से दिखने वाले खजूर में भरपूर मात्रा में प्रोटीन भी होता है, इसके लावा फाइबर गुणों से युक्त होता है खजूर, खजूर में विटेमिन B1, B2, B3, B5, E1 और विटेमिन C पाया जाता है, इसके साथ ही पोटेशियम से लेस और सोडियम से युक्त, खजूर इतने सारे फाइदे देता है, जिसके बारे में आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी, तो यह जानते हैं खजूर के फाइदे, खजूर में मौझूद प्रोटीन, विटेमिन और मिनरल से बौटी को शक्ती मिलती है, जो लोग अधिक ठकान महसूस करते हैं, थोड उसी दिनों में पूरा कर देता है, इसके एलावा खजूर का सेवन पाचंद शकती को बढ़ाता है, पेट समन्धि कैसी भी दिक्त हो, उसमें खजूर का सेवन राह्ममन इलाज शिद यह पाचंद शकती को सही कर भूख बढ़ाता है, खजूर हिरदय रोगयों के लिए बह मिनरल्स होने की वज़े से खजूर हमारी हड्डियों के लिए अच्छा माना जाता है खजूर में मौजूद सेनलियम मैगनीज कॉपर जैसे मिनरल हमारी हड्डियों को मजबूती देती है जो लोग रोजाना वर्काउट करते हैं डेर सारी कसरत करने के शौकीन है उन्हें का परदूशन शहरों में फैला हुआ है उसे सबसे ज्यादा धूल संबंदिक संक्रमन होता है यह संक्रमन शरीर में अधिक फैल जाने से भिन-भिन प्रकार की बीमारिया जन्म देती है इस सबसे बचने के लिए रोजाना दो खजूर खाने चाहिए खजूर में सलफर पाय की अंडर वेट लोगों को खजूर खाने चाहिए ऐसे लोग चाहे तो दिन में तीन से अधिक भी खजूर खा सकते हैं खजूर का मीठापन और इसमें मौझूद प्रोटीन की भारी मात्रा बजन बढ़ाने में कारगर शिद होती है एक किलोग्राम खजूर में कुल 3000 क्याल बलकि भीगो कर खाएंगे रात भर साधरन पानी में खजूर को भीगो कर रखने से सुबह जब इसका खाली पेट आप सेवन करेंगे तो आपकी कितनी पुरानी कप्च होगी या फिर आप्रा होगा इन सब को वो चुठियों में साफ कर देगा केवल दो या तीन दिन इस प आप नॉर्मल दूद से भी इस्तमाल कर सकते हैं खजूर खाने से कैंसर नहीं होता खजूर का या एक ऐसा गुण है जो अधिकतर लोग नहीं जानते महिलाओं में आजकल उदर कैंसर यानि की साधारन भाशा में जिसे पेट का कैंसर भी कहा चाता है वो काफी बढ़ गया ह लेकिन खजूर खाने से उस पर गलाम लगाया जासकता है उमेद करते हूं दोस्तों कि आपको हमारी वीडियो पसंदआई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हैं तो प्लीज लाइक करें कमंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाते हैं या पिर आप किसी परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कर्मेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम प्वेर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेल तूप्चारों के साथ जिससे आप अपनी परिशानीयों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें हेल्दी रहें खुश रहें थैंक्यू दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें सबी वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच चके